नमस्कार दोस्तो, सुवागत है आपका क्लोजर टेक में मैं सुरॉप आज आपको कुछ टेक न्यूस बताऊंगा दोस्तो आज हम बात करने होले टेक न्यूस 13 के बारे में So let's begin तो दोस्तो बात करते हैं सबसे पहले टेक न्यूस के बारे में पाइस रिवील नहीं हुआ है और यह दिवाली की सीजन में लाँच होने वाला है तो दोस्तो बात करते हैं दूसरे टेक न्यूस के बारे में जियो फोन के डिलेवरी 1st of October से चालू होने वाली है सबसे पहले यह डिलेवर होगा रूरल एरियास में और बात में यह डिलेवर होगा अर्वन एरियास में 6 lakhs phone अब तक बन चुके है और अगर आपको यह phone मिलता है तो नीचे comment जरूर किजिएगा कि आपको यह phone मिला है तो दुस्तों बात करते हैं तीसले टेक्निविस के बारे में Android O जो है Android Oreo इसकी updates आपको end of the year तक मिल जाएगी specific companies के नाम दियो है जिसको end of the year तक Android O के updates मिलने वाले है जो है LG, Nokia, Samsung, Xiaomi, Lenovo, Asus, OnePlus ऐसी जब companies है जिसको Android Oreo के updates जल्दी ही मिलने वाले है तो चौत ही टेक्निविस के बारे में जो है Apple के तरफ से Apple iPhone 8, 8 Plus और Apple iPhone 10 के अंदर आपको super fast Gigabyte LTE network नहीं मिलेगा जो अभी के premium phones के अंदर अविलेबल है तो आपको थोड़ी सी problem होगी surfing करने के लिए और data use के लिए तो दुस्तों बात करते हैं पाचबे टेक्निविस के बारे में इसके 2K LCD display दिए है और जैसे के आप यहाँ पर images देख सकते हैं यह बहुत अच्छा ही और premium phone दिख रहा है दुस्तों बात करते हैं जो है Sony XZ1 के बारे में यह आएगा दोस्तों आपको 44,500 रूपीज का और इसके अंदर आपको मिलेगा Snapdragon 835 का processor 2700 की battery दिए है तो यह शायद अची बात नहीं है इसके अंदर इसके अंदर भी आपको मिलेगा 7.1.1 जो है latest Android Nougat अभी का और दुस्तों इसके अंदर भी आपको water resistant और dust resistant मिल दाएगा इसके अंदर भी दुस्तों fingerprint scanner की facility दिए है तो दुस्तों आज के लिए सिव इत झाल